एक रात पूरी राजदानी माथी कबजागर्नू एक प्रकाले असंभब ने थियो, तर एक समेमा यही असंभब लागने काम संभब भायको थियो नारे नीटी राजदाबार बायक देश का मत पूर्ण कारेले तथा सैनी का मुख्याले समेत बिद्रुई हर को हात मा पर्न गयता पनी केई घंटा बित्र नहीं बिद्रुई पक्षेले और केई कदम चाल नपुगे तीन हज्जार बंदा बड़ी संख्यामा रायका बिद्रुई हरुले सो आक्रमन लाई अज़े अगी बड़ायक बए देशले और केई मोड लेन सक्थियो एदी बिद्रुई हरुको अवियान सफल भायको बए पहिलेनी देश गणतंत्रमा गई सक्थियो तर तेश पसी की हुन्तियोता बन्ने प्रस्ण एक कलपना मा मात्रे सिमित रहेता पनी केई इतियांसकार तथा लेखा करूले यही कलपना को सहारा लिदे कैले काई पक्षे र बिपक्षे मा मत मतांतार हरू जायर गरेका तुप्री लेखरू पर्णी रसुन्ने गरेका छौू। तर बास्तपमा सो गठना कसरी गठना गएता बन्ने बारेमा आजेको कारेक्रम मा चार्चा कगरने छौू। बिक्रम संबत 1963 साल को बैसाक मैना मा डोटी को एक मद्धिम बर्गिये ठकुरी परिवार कुमर नरधो सिंग का छोरा को रुपमा कुमर इंद्रजित सिंग को जन्म भायो आठेई बर्षको उमेर मा उनी भारत को उत्तर प्रदेश तिर लागे उतेई बाट उनले आफनो प्रारंबिक सिक्षा पूरा गरे पची रोजगारी को लागी आफना परिवार सैथ बर मामा पुगे बरमामा राधाने उनले माध्यमिक सिक्चा पुरा गर्णुको साथै आयरुवेद सम्मंदी अधिन पनी गरे पची बिक्रम संबत 1999 साल मा कलकता विश्व विद्यालाई बाट एमबीबेस को अध्यन पूरा गरेका डक्टर कुमर इंद्रजित सिंग होमियोपिथी सम्मंदी डक्टर थिये तेस पची ने उनी डक्टर के आई सिंग को नामले परिचित हुन पुगे दोस्रो विश्व युद्धता का भारत मा भायरेको सोतंत्रता आंदोलन का अग्रनी क्रांतिकारी नेता सुबास्चंद्र बोस संग उनको भेड़ भायो तेस पची डक्टर के आई सिंग पनी सुबास्चंद्र बोस का अनुयाई पंदी आजद हिंद फोज मा भर्ना भए तर पची पिक्रम संबद 2001 साल मा भारत को भायरोवा छेत्रको सिमा वर्थी भारती बस्ती नौतन्वामा आई जीवी को पार्जन को लागी सानो अउसदी पसल खोले डक्टर सिंग नौतन बाट बिरामी को उपचार एबम अउसदी ब्यपार को क्रम मा नेपाल को तराई चेत्र का बिविन्न स्थान हरुमा गुमने मौका पाये ये सेरी उनले नेपाल को ततकालिन राजनिती तथा देश को अवस्था बारे राम्ररी भुजने अवसर पाये का थिये नेपाल मा पनी राणा सासन को बिरोद मा बिविन्न बिरोद का कारेक्रम औरुब भैरै को था पाये ये संगई उनी नेपाली कांग्रेश को संपर्कम अपने आये। बिक्रम संबत 2005 साल मा तौली हवा का भोलानात सर्मा को माध्धेम बाट डॉक्टर सिंगलाई नेपाली राष्ट्विये कांग्रेश पाठी को सदसे बनाई सक्रिये राज नितीमा लागन प्रेरीद गरे। राणासासन को अंती को लागी जस्तु सुकी कदम चालन तेया रैकाउनी ससत्र आंदुलन का कट्टर समर्थक बन नपगे। नेपाली कांग्रेश को बैर गणिया संबेल्यानले राज तंत्र अंदर गत संग्षदी प्रजातंत्र को स्तापना गर्ना राणासासन को समाप् नेपाली कांग्रेश का ततकालिन सबापती एबम आंदुलोन का सर्वोच कमांडर मात्रिका प्रसात कोई रालाले डक्टर सिंगलाई लिखित रुपमा पस्तिम नेपालको गवर्नरको रुपमा नियुक्त गरे। यही निर्णै बाट डक्टर के आई सिंग साइथ गोपाल सम्चेर राणालाई पस्तिमी मोट्चा बाट ससत्र संगर्श चलावने मुक्ति सेनाको नेत्रुतो प्रदान गर्यो। यह सम्मुले बिक्रम सम्व द्वेजार साथ साल कातिक 29 गते भाईरोवाज स्थित बड़ाहाकीम कारेले माती पयुलूपटक आक्रमन गर्यो। चार घंटा सम्म चलेको सो आक्रमन मां डक्टर के आई सिंको बिद्रोई सम्मो बड़ा हाकिम कारेले बायग भायरोवका अन्य सबी कारेले माथी आफनो नियंत्रन कायम गर्ना सफल भायो। एसेरी बिद्रोई सम्मो ले नियंत्रन लियेको तीन दिन पछी अर्थात विक्रम सम्भद 2007 साल मंग्शिर द्वी गते का दिन सरकारी सेनाले बिद्रोई सम्मो माथी धावा बोलियो। तर बिद्रोई हरू सुरु देखिने तयारी अवस्तामा बसे काले सरकारी सेनाको ठूलो छेती सैथ पछे हटनु भर्यो। एसको बोलिपल्ट पुन डक्टर के आई सिंको सम्मो ले अदालत र जेल भावन माथी पनी कबजा गर्ना सफल भायो। एसरी बिद्रोई समले लगतार सपलता हात पारदै गर्दा नेपालकु सासन बेवस्ता सम्मंदी दिल्ली मा एक सम्जवता भायो। सम्जवता पस्चात बिक्रम सम्बाद 2007 साल माग तीन गते का दिन मात्रिका प्रसात कोई रालाले आफना नेता, कारेकरता, सैनिक कमांडर, स्वेम सेवक लगायत नेपाली जनतालाई आंदोलन संग सम्बंदित सम्पुर्ण गतिविदियरू बंद गर्ना आदेश दिये। तर राडा कांग्रेज को सम्जवता लाई डक्टर के आई सिंग ले ठाडे बिरो जनाय र बिद्रो लाई निरन तरता दिने चेतावनी दिये। बिक्रम संब दुजार साथ चल फागुन साथ गते का दिन श्रिपास त्रिभोन बाट भायको एकसे चार बर्शे राडा सासन को समाप्ती तथा प्रजात तंत्र को स्तापना को गोशना भायो। तरह एसको ठिक बिपरित डक्टर क्याई सिंग ले आफना दुईसे जना जती मुक्ती सेनका जवान हरु लियेर भईरोवा माथी पुन आक्रमन गरे। शुँ आक्रमन मा पनी बड़ा हाकिम को कारेले बाहेक अन्य सबै स्तान अरलाई आफनो अधीन मा ल्याउना सफल भाय। यस प्रकार देशको सांती सुभिविस्तामा खलल परी रहे कोले नेपाल सरकारले भारते फोउज को सयोग मागयो। एक हज़ार भारते सयनी करू नो तन्वा हुदै नेपाल को सीमा भीत्र छिरे। सुही सालको फागुन 11 गतेका दिन ब्यान 10 बजे तीर पुरुब र दक्षिन तीरबाट भारतीय सेना र उत्तर तीरबाट नेपाली सेनाले डक्टर क्याईशिंग को सम्वलाई घेरे। का करिब चार से जवान हर लाई पनी भाईरोवा जेल मा थुनियो। प्रजातंत्र को लागी लडी रहे का मुक्ती सेना को बिद्रो लाई पुर्णतया दबाईयो। बंदी बनायेको तीन मैना पची अर्थाद विक्रम सम्वाद 2008 साल असार 25 गते मद्दे रात मा डक्टर क्याईशिंग लगायत उनका साथी हर ले जेल को मूल धोका तोडे र बाईर भागना सफल भाये। तर डक्टर क्याईशिंग को हात र खुट्टा मा हात कडी एबम निल लगाये कोले उनी मुक्त भाय पनी हिर्ण सक्दई न थिये। तेसे कारण उनलाई मुक्ती सेना का जवान अले बोकेर बैरोवा देखी पस्सीमा परने पिपरिया नामक गाउमा लगे। बोली पल्ट बिहाने एक जाना लोहार बलाएर उनको निल एबम हात कडी काटियो। तेस पची उनी पालपा जिल्लाको पस्सीमी छेत्र हुदे उत्तर थिर लागे। तरप पची छलकपट पुरुबक उनलाई बिक्रम संबाद 2008 साल 27 गते का दिन गिरफतार गरियो। गिरफतार पसी बदो 26 गते साज 6 बजे तीर काटफंड को बालजु लाई पुरियायो। बालजु पुरियाये का डाक्टर सिंग लाई 4 गंटा तेही राखेर राती 10 बजे तीर उपत्ते का भरी बिजुली बंद गरी मोटर मा राखेर सिंग दरबार मा लियायी। त्याहा सम्बर 2008 साल माग 4 गते ताका मुक्ती सेना का पुर्व चत्र का कमांडर रामप्रसाद राई रा नेता अगनी प्रसाद खरेलाई गिरफतार गरी सिंग दरबार भित्र ने कैद गरियो। उनियरलाई डक्टर के आई सिंग संगे राखियो। ये सपची रामप्रसाद राई का बिद्रोई र बाईर रहे का सेना बेज गोली हाना हान बायो। रामप्रसाद राई लगाईत का बिद्रोई नेता हरूले डक्टर के आई सिंग लाई नेता चाइन गरे। बारुत बंडारन गरने चावनी, सील खाना, सरकारी ढुकुटी रा हवाई मैदान लगायत सिंगो राजदानी लाई नियंत्रन मा लिये। बिहान सम्म मा सबै जसो प्रमुख कारेले अरू रक्षा दलको नियंत्रन मा आई सके को थियो। देरेजसो ततकालीन मंत्रियरू तथा प्रधान मंत्री सुरक्षयाको लागी राजदर्वार मा सरन लीन भुगे। केही लेख करुका अनुसार सो समय मा बित्रुयरकु तर्फ बाट डक्टर के आई सिंग लाई प्रधान मंत्री, राम प्रसाद रायलाई रक्षय मंत्री, अग्नी प्रसाद खरेगलाई ग्रिय मंत्री, चंद्र सक्यर साक्यलाई अर्थ मंत्री रा बाल चंद्र सर्मालाई प् बिद्रुई हरुकु मारमा सामन्ने जन्तारले दुख पाऊना सकने रा भारतिय सैनी करूपनी नेपाल वित्रप्रवेश करना सकने विचार गरी माग 9 गते 202 बजे तिरने डॉक्टर क्याई सिंग रामप्रसात राई लगाईत का अन्नी नेताहरु सिंग द्रबार बट निस जन्डे चार बर्ष सात मैना पचे डॉक्टर क्याई सिंग को समो नेपाल फरकियो। पुरेंद्र विक्रम सा रक्षा मंत्री तथा लक्ष्मी प्रसात देवकोटा सिक्षा रस्वायत शासन मंत्री बने का थिये। अनुसार इनी प्रदान मंत्री भयके बखत आफने माथत का कर्मचारी हरु माथी पनी हात पात गरे का थिये। इसका साथाई इनले भित्र भित्र एक ठुलो सरेंत्र पनी गरी रहे को बारे पनी केई लेख करले उल्ले गरे का चन। उनियर का अनुसार डक्टर क्याई सिंगले राजा महेंद्र लाई बिक्रम सम्बत 2007 साल अगी को जस्ते थपना मात्रे बनावने रा प्रदान मंत्री लाई सर्वे सरबा बनावने योजना गरी रहे को रासू योजना मा नेपाली सेनालाई सामिल गरावने अभियान मा इस पचिनाई राजा महेंद्र डक्टर क्याई सिंग संग चिडिया का थिये अंतता सरकार बने को 110 दिन पचि और थात बिक्रम सम्बत 2014 साल कातिक 29 गते का दिन डक्टर क्याई सिंग को मंत्री मंदल लाई बिगठन गरियो बिक्रम सम्बत 2015 साल मा संपन्न निर्वाचन का समय मा उनले संयुक्त प्रजातंत्र पाठी को स्थापना गरे रा आफुतेस पाठी को अध्डर्ग से बने निर्वाचन मा उनी स्वयम ले भाग लियेता पनी सफलता हाथ पारना सके नन। तर उनको पाटिले पांच स्थान हरुमा जितना सफल भायो। बिक्रम संबत 2017 साल पुष एक गते राजा महिंद्रबाट संग्षत बिकटन गरी राजनितिक बेक्ति अरलाई गिरफ्तार गरीदा उनी पनी पक्राउमा परेका थिये। तर केई समय पची ने उनी कईद मुक्त भय। पची डक्टर क्याई सिंग लाई प्रथम राज्च बाइस्ताई समितिको सभापतिमा नियुक्ति गर्यो। तरा उनी सफद गर्ण मा भने गयनन। पंचायत काल मा डक्टर क्याई सिंग सुदुर पस्सिम बाट निर्विड्यूत राष्ट्रे पंचायत को सदसे मा चुनिये। बिक्रम संबद 2036 साल मा संपन्न जनमत संग्र मा उनले बाउदल को पक्षे मा वकालत गरे का थिये। नेपाल मा प्रजातंत्र ल्याउन अहम बोमी का खेले का एक प्रभाव साली कमांडर तथा नेपाल का प्रुब प्रधान मंत्री डक्टर के आई सिंग लाई विस्तारे रोगले चैप दे लगयो। उनी घाटी को कैंसर को उपचार को लागी थाइलेन को बेंकक तीर लागे। तर विक्रम संबद 2049 साल असोज 19 गते का दिन उपचार को क्रम मा नहीं बेंकक मा उनको निदन भायो। यो कारिक्रम यहार लाई कस्त लागे। क्रिपय कमेंट बक्ष मा लेखी पठाउन हला। इसते रोचक्त था तथे इतिहास को लागी हिस्त्री इन नेपाली चैनल लाई सदधाई बस समझनोज। इतिहास को कुनी पनिकाल खंड बारे तपालाई सुन्न रा बुजन चान राकनु भाय को चावबने तल रएको कमेंट बक्ष मा उलेख गर्मोर्स। हामी सो बारे प्राथ मिक्तक साथ कारिक्रम बनाऊने ने चाव। जादा जादाई एस चैनल लाई लाईक, शेर रा सस्क्राइब गरदे बेल आइकन माँ क्लिक गरे हाम्रों यो तथे इतिहास को बारे ज्यान प्रसार गरने लक्चलाई साथ धिनोज बन दे और को कारिक्रम माँ फेरी भेटने बाचा गरदे माँ सार्थक नेपाल नमस्कार